Hello guys, welcome to Techno Era. आज हमारे पास है Samsung F23 5G। तो फटाफट से करते हैं इसके unboxing. तो छोटा सा बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है। एक फ़ोन को रखते हैं साइड में, अंदर की तरफ देखते हैं हमें और क्या मिलता है। तो अंदर की तरफ आपको कुछ भी देखने के लिए नहीं मिलता, मतलब छोटा सा बॉक्स है, कुछ नहीं आता। नीचे की तरफ फ़ोन देखने के लिए मिला, बाकी कुछ नहीं था। अगर अंदर की तरफ एक बॉक्स है, इसकी बात करूँ तो पीछे की तरफ सिम इजेक्टेड टूल आता है। बाकी अगर इसके अंदर देखें तो आपको मिलते हैं कुछ डॉक्यूमेंटेशन, साथ में आपको मिलती है एक type C to type C cable, बाकी कुछ नहीं आता है। मतलब छोटा सा बॉक्स है, मतलब एडेप्टर नहीं है इसमें। बाकी देखते हैं फ़ोन की तरफ, तो फ़ोन दिखने में काफ़ी अमेजिंग लग रहा है। जो फ्रेम है वो प्लास्टिक फ्रेम है, साथ में प्लास्टिक बैक आ जाती है। हमारे पास ग्रीन कलर है, इसमें दो कलर्स और मिलते हैं, एक्वा ब्लू और कॉपर ब्लश। बाकी ये कलर भी काफ़ी अमेजिंग लग रहा है। थिकनेस की बात करूँ तो 8.4 mm की थिकनेस है, वेट भी काफ़ी अच्छा है, 198 ग्राम है। बाकी हैंड फील काफ़ी अच्छा लग रहा है और फ़ोन का जो लुक है वो काफ़ी एक प्रीमियम फील ज़रूर दे रहा है। प्लास्टिक बैक है, बट तभी भी अगर आप बैक केस के साथ यूज़ करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओवरऑल जो डिज़ाइन है मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। बाकी नीचे की तरफ आपको 3.5 mm jack, microphone, charging type C port और स्पीकर ग्रिल मिल जाते हैं। राइट हैंड साइड की बात करूँ तो पावर बटन मिलता है जो कि साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का भी वर्क करता है और volume up and down button भी आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पर आ जाऊँ तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको मिलती है एक SIM card tray. SIM card tray की बात करूँ तो इस फोन में आपको triple card SIM card tray मिलती है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अप साइड की बात करूं तो आपको एक नॉइस कैंसिलिंग माइक्रोफोन देखने के लिए मिल जाता है। Display पे आ जाऊं तो 6.6 इंचेस की एक TFT display है जो कि एक FHD+ display है और साथ में आपको 120 हर्ट्ज का एक हाई रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। साथ में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी मिल जाता है और Display काफ़ी ब्राइटर है, आउटडोर में भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। एक अच्छी खासी आपको Display देखने के लिए मिल जाती है। एमोलेड Display होती तो मज़ा ही आ जाता, पर तभी भी रिफ्रेश रेट काफ़ी अच्छा है 120 हर्ट्ज और वो फील हो जाता है जब आप यूज़ करोगे इसे तो डिफरेंस जो देखने के लिए मिलता है 60 हर्ट्ज से 120 हर्ट्ज का वो देखने के लिए मिल जाता है। प्लस वाटर ड्रॉप नॉच आती है, ऊपर के बेजल साइड के बेजल पतले हैं काफ़ी और नीचे की चिन की बात करूं तो एवरेज बोलूँगा तो एक अच्छी खासी आपको Display इस फोन में देखने के लिए मिल जाती है। बाकी अगर मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस की बात करूं तो कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, मतलब TFT display है पर तभी भी व्यूइंग एंगल भी ठीक ठाक है उस हिसाब से, तो Display आपको अच्छी खासी मिल जाती है। मूवीज़ वीडियोस देखने में काफ़ी मज़ा आने वाला है। बाकी ऑडियो की बात करूँ, सिंगल स्पीकर है बट लाउड है तो ठीक ठाक सी ऑडियो मिल जाती है और बेस भी एवरेज बोलूंगा। बाकी 6/128 एंड 4/128 दो वेरिएंट आ जाते हैं आपके। LPDDR4X RAM मिलती है, UFS 2.2 मिलता है, प्रोसेसर की बात करूँ तो Qualcomm Snapdragon 750G मिलता है, जो कि 8 nm fabrication पे वर्क करता है। एक 5G chipset है, 12 5G आपको बैंड्स देखने के लिए मिल जाएंगे, डुअल 4G VoLTE का सपोर्ट आ जाता है। तो ओवरऑल प्रोसेसर काफ़ी कैपेबल है और जिस प्राइस रेंज में फ़ोन आता है तो काफ़ी अच्छी आपको एक्सपीरियंस मिलने वाला है परफॉर्मेंस में, और अब डे टू डे यूज़ में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, मल्टीटास्किंग वगैरह सब ईजिली हो जाएगी। गेमिंग की बात करूँ तो BGMI आप स्मूथ प्लस अल्ट्रा तक खेल सकते हो, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। काफ़ी एक अमेजिंग गेम प्ले रहने वाला है because processor काफ़ी कैपेबल है और जिस प्राइस रेंज में आता है सच में वैल्यू फॉर मनी है। आप ये फ़ोन ज़रूर ले सकते हो अगर आपको गेमिंग भी करनी है तो उस हिसाब से भी ठीक बोलूँगा। हमें काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देखने के लिए मिला, तो काफ़ी देर खेला, अच्छा एक्सपीरियंस था। बाकी ट्रिपल कैमरे का सेटअप आता है जिसमें 50 MP का मेन कैमरा, 8 MP का अल्ट्रा वाइड एंड 2 MP का एक मैक्रो लेंस देखने के लिए मिल जाता है। 4K 30 FPS पर आप वीडियोस भी रिकॉर्ड कर सकते हो। साथ में अगर फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो 8 MP का आपको एक सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिल जाता है और वीडियोज आप 1080p 30 FPS पर रिकॉर्ड कर सकते हो। अब कुछ कैमरा सैंपल्स की बात करूँ, जो पहली फोटो निकल के आई है कलर्स काफ़ी सॉफ्ट आए हैं। नेक्स्ट फोटो की भी बात करूं तो कलर्स काफ़ी ओवर सैचुरेटेड है, डिटेल्स की भी काफ़ी कमी लगी है मुझे। नेक्स्ट फोटो में भी बात करूं तो शेडोज अच्छे से एक्सपोज हो सकती थी और डिटेल्स की भी कमी लगी है। डायनामिक रेंज तभी भी ठीक ठाक है, एवरेज मिल जाती है आपको। नेक्स्ट फोटो में मैक्रो कैमरा काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, 2 MP का ज़रूर है पर जो फोटोज आई हैं मैक्रो कैमरे से वो काफ़ी अच्छी आई है, तो मुझे अच्छा लगा मैक्रो लेंस इसका। बाकी नाइट मोड की बात करूं तो थोड़ा बहुत डिफरेंस आता है, आप नॉर्मल मोड नाइट मोड में फ़र्क देख सकते हो, इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है पर थोड़ा सा स्लाइटली डिफरेंस है, थोड़ा और इंप्रूवमेंट हो सकती है नाइट मोड में भी because ज़्यादा कुछ फ़र्क देखने के लिए नहीं मिलता है। वीडियोस की बात करूं तो आप 4K 30 FPS पे वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो, स्टेबल भी है और एक अच्छी खासी वीडियोस बना सकते हो। बैटरी की बात करूं तो 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने के लिए मिल जाती है, साथ में आपको 25 वाट का चार्जिंग सपोर्ट मिल जाता है। एडेप्टर साथ में नहीं आता है, जो भी ये 25 वाट का आपको एडेप्टर है अलग से परचेज करना पड़ेगा। बाकी आपको सिर्फ type C to type C cable मिल जाती है साथ में। नेक्स्ट फिंगरप्रिंट सेंसर आता है, काफ़ी इजीली से सेटअप हो जाता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फटाफट से सेटअप हो जाता है। यूज़ की बात करूं तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, हर बार देखा काफ़ी इजीली अनलॉक हो जाता है। तो मुझे एक लगा कि डबल टैप करना पड़ रहा था बार बार अनलॉक करने के लिए, फास्ट था पर डबल टैप का सीन समझ नहीं आया। बाकी फेस अनलॉक की बात करूं वो भी ठीक ठाक है, इतना ज़्यादा फास्ट नहीं है जैसे ऑलमोस्ट और फोन्स का देखने के लिए मिल जाता है, पर तभी भी प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो फिंगरप्रिंट सेंसर भी ठीक है और फेस अनलॉक भी। बाकी सैमसंग One UI 4.1 आता है और जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस्ड है, काफ़ी अच्छी बात है। नेक्स्ट बात करूं, कुछ प्री इंस्टॉल ऐप ज़रूर आते हैं सैमसंग के OS में भी, तो उस हिसाब से आप इंस्टॉल कर सकते हो, बट मुझे डायरेक्टली ऐप शेयर करने का ऑप्शन नहीं मिला तो वो नहीं देखने के लिए मिलता। बाकी सैमसंग का काफ़ी क्लीन OS है। प्राइसिंग की बात करूं तो दो वेरिएंट आते हैं, 4 128 एंड 6 128। प्राइसिंग निकल के आती है 4 128 की 13,999 मतलब 14,000 रुपये, और जो 6 128 है उसका प्राइस निकल के आता है 14,999 मतलब 15,000 रुपये। तो ये फिलहाल आपको स्कीम में देखने के लिए मिल जाते हैं।
दोनों में हज़ार हज़ार रुपये का आपको डिस्काउंट चल रहा है, तो उस हिसाब से प्राइसिंग काफ़ी अच्छी है। और जिस हिसाब से आपको फीचर मिल रहे हैं, refresh rate, processor, battery, camera quality, overall एक पैकेज है। साथ में सिर्फ एडेप्टर नहीं आता है। बाकी फ़ोन मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है, मतलब जिस प्राइस में फ़ोन दिया है ज़रूर वैल्यू फॉर मनी है। बाकी आप इसे परचेज कर सकते हो, 5G भी है और काफ़ी पावरफुल भी है। तो अगर एक 5G phone चाहते हो 15,000 से नीचे में, वो भी सैमसंग का, तो इस फ़ोन को आप ले सकते हो बिना सोचे समझे, क्योंकि जो भी फीचर मिल रहे हैं इसमें काफ़ी अमेजिंग है। अगर आप और ब्रांड्स को भी कंपेयर करें तो उससे हिसाब से भी मुझे ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है हर चीज़ में। बाकी सिर्फ एडेप्टर नहीं आता है, क्योंकि आपको वो फीचर ही इतने दे रहे हैं तो शायद इसलिए इसमें एडेप्टर देखने के लिए नहीं मिलता है। तो एडेप्टर भी अलग से परचेज करोगे तो भी ये फ़ोन काफ़ी सही लगा मुझे। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना।